हाई बच्चों आप सबको गुरुदेवा अन्तरजाल कक्षा में स्वागत बच्चों पीछेतों कवंसी मात्रा के वीडियो देखाता आज हम पू की मात्रा के शब्द सीक रहे हैं। वो अपनी पेज नंबर, वो अपनी हिंदी बुक पेज नंबर 24 पर रहने वाले पू की मात्रा के शब्द सीकुरी इससे पहले आपको मैं एक छोटा सा राइम सुनाती हूं। सुनो, तुम भी वैसा ही गाना सीखो, कविता है, वो मोर की कविता है, मोर याने पिकार्ट, बनिंगे अब हम, नानी तेरी मोरनी को मोर ले गए, बाखी जो बचाता काले चोर ले गए, अच्छी नानी प्यारी नानी रुसारुसी छोर दे, जल्ली से एक पैसा दे दे, तुकंजोसी छोर दे, नानी तेरी मोरनी को मोर ले गए, बाखी जो बचाता काले चोर ले गए, काले चोर ले गए, कैसी ती कईता आच्छे तिना, अब हम कक्षा को शुर करेंगे, विशाय हिंदी घटर, उ की मात्रा, कक्षा दोवी का है, आदा का अधिक उ, इस उ की मात्रा के शब्द लिखना पढ़ना सीखेंगे, उ की मात्रा का पहला शब्द क्या है, पहला शब्द उपाहार है, क्या है उपाहार, उ सरक्षर है, पा, हा, हा क्या आगे आधा मात्रा, र, उपाहार, अगरेजी में गिफ्ट बोलते हैं, यह क्या है देखो, बरतडे पर उपाहार देते हैं न, गिफ्ट देते हैं न, उसको ही हिंदी में उपाहार बोलते हैं, कुछ भी हो, फंक्षन पर देते हैं न, गिफ्ट उसको ही उपाहार बोलते हैं, देखो, आधिक लिकना है, पा, वैसा ही लिकना है, आधिक लिकना है, हावई साजी लिखना है यहाँ पर अधिक लिखना है रा लिखना है यह सबी जुड़कर लीचे उपाहार उपाहार देखो यह क्या है अंग है गिफ्ट क्या बगते हैं गिफ्ट देखो अंग्रेजी में गिफ्ट बोलते हैं अब हमारा उ की मात्रा का आगे का शब्द आगे का शब्द कौन सा है आगे का शब्द गुलाब है क्या है उ का मत्रा लाब गुलाब अंग्रेजी में इसको रोज बोलते हैं अब पुछितर दिख रहा है ना यही गुलाब है गुलाब कम सा रंग है बच्चो गुलाब लाल रंग है लाल है रेड देखो एक गुलाब आयरवेदिक गुणवाला आउशदी गुणवाला एक फूल है इसे गुलकन बनाते हैं देखो एक गुलकन हम खाते हैं किस से कौन स फ्फुल से बनाते हैं गुलाप से पार्ष्ःम सोप बनाते हैं देखो ये उपाइप्त भूल और अब मैं उस सब्सकों भीच्छेगन करना आपको बताती हूं बच्चों इसदर देहं देखो तुम तुम उका मत्रा पर ऐसा लगाते हो, यह गलत है, तुम उका मत्रा इस अक्षर के नीच तुम लगाना है, यह सही है, ऐसा लिखना है, देखो, ऐसा मत लिखो, ऐसा नीच अक्षर को टच करकर लिखो, अब मैं इस शब्द में उकी मत्रा कहां पर है, आपको बताती हूं, अधिक उ, यह स्वरक्षर है, अधिक लाव ऐसा ही निको, अधिक ब, अब यहाँ पर यहाँ पर आदा आक्षर बन गया, यहाँ पर पूरा आक्षर विक्री मुगा, गाते नीचे उ का मत्रा, देखो यह स्वरा है, यह उसकी मात्रा है, नीचे देखो, यह उसकी मात्रा है, यह लाव ऐसा ही लिखना है, लाव ऐसा ही लिखना है, बा लिखना है, बा, यह उपर स्वयूई रेखा दलना है, देखो यह उ का मत्रा, यहाँ पर आ का मत्रा हम पीचे सीख सुके हैं, यह क्या है, कुछ भी मात्रा नहीं है, यह क्या है, आ, small आ का मात्रा है उपर, यहाँ पर आ का मात्रा है, यह उ का मात्रा, गुलाब, अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, रोज, अंग्रेजी में रोज बोलते हैं, रोज बोलते हैं, अब हमारा आगे का शब, आगे का शब कमसा है, शब जुराब है, क्या है, जुपराब जुराब साक्स को जुराब बनते हैं तेखो हम स्कूल को आने पर जुराब पहना कर शूउ दालकर आते हैं जुराब क्या है साक्स को जुराब बलते हैं यही जुराब है अब मैं इस जुराब शब्द में विकू की मात्रा कहां पर है आपको बताती है देखो यहाँ पर जा तुम आदा करना है अधिक लिखना है कौन सोरक्षर है यह कौन सोरक्षर है बोलो यह उका सरक्षर है अधिक राव वैसे लिखना है अधिक बा क्या है बा नीचे जा यह जा है इसको हम उका मात्र दालेंगे जू देखो ये सोड़ा है ये उसकी मात्रा है जू रा ब जुराव अंग्रेजी में क्या बोलते हैं साक्स बोलते हैं अंग्रेजी में साक्स, हिंडी में जुराव अब हमारा आगे का शब, आगे का शब कुन सा है, आगे का शब बुल-बुल, यह एक पक्षी है, क्या है, बुल-बुल, यह एक पक्षी है, पक्षी है, कवाम और कैसे है, वैसा ही यह एक बुल-बुल पक्षी है, आपको मैं बुल बुल शब्द में कहां पर उ की मतर है आपको बताती हूँ, देखो, बा अदा करना है, अधिक लिखना है, उ लिखना है, अधिक लिखना है, ला वैसा ही लिखना है, अधिक लिखना है, यहां पाब यहां में विच्छे दर करना है, अधिक उ, अधिक ला, यह हम उएसा ही देखना है कि यह देखो यह मीडल है बु कि यहाँपर भी मीडल है इसत्रिय में वहान पर भी विछ देखों इस शर्ण को विलती हून देखोn स्वार है यह उसकी मात्रा है ला बालिकार बुल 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 नाइटेंगल को बुल बुल नाइटेंगल नाइटेंगल एक पक्षी है पक्षी यह बर्ड है यह एक जाती का पक्षी है मोर अब हमारा आगे का शब्द कुंसा है जामून क्या है जामून जामून लुट जामून देखो जामून क्या है ने कनाड में इसको नेरल हनुव बोलते हैं जामून रणकर है ता है बैगन याने परपल रंकर है यह यह फल लह चाने से हमारा शेहत अच्छा रहता है क्या है जामून, कन्नड में इसको नेरले हन्डू बलते हैं, अब मैं इस शब्द को बिच्छे दम करना आपको बताती हूं, देखो, जाव ऐसा ही लिखना है तुम, अधिक लिखना है, मादा करना है, अधिक लिखकर, उस्वरक्षा लिखना है, अधिक ना, अधिक ना, अब मैं इस शब्द को जोड़कर यहां नीचे लिखना हूं, जा, माकू, उ का मात्रा, यह दोनों मिलकर, देखो, यह स्वर है, यह उसकी मात्रा है, ना, जामून, अंग्रेजी में बलाग बरी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, बलाग बरी बोलते हैं, अंग्रेजी में बलाग बरी बोलते हैं, एक फल लहे, अब मैं इन शब्दों को एक बर बोल कर देती हूं, उपहार, उप, अधिक प, अधिक ह, अधिक र, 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 अध अदिक ला, अदिक आदाबा अदिक वु, अदिक ला, बुल बुल, नौयटेंगल जामुन, जरा अदिक आदामा, अदिक वु, अदिक ना, जामुन, बला, बरी अब पढ़कर सीखो, शब्द सीखेंगे पढ़कर सीखू सुन लिजन धुन प्यू खुश खैपी चुप पाइट साबुन सो दुनिया वर्ड कुरसी छेर धनुश बो पुजारी प्रिस्ट चुप चाप सैलेंटली मुरुजाना विधर मुरुगी है अब हम एक मात्रा के शब्द एक एक्टिविटिस के साथ से हम लिखना पढ़ना सीखेंगे देखो इन मात्रा वाले शब्द लिखो यहाँ पर देखो मैं मात्रा लिखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें एक शब्द मैं अब लिखती हूँ, तुम ध्यांसर देखो, यहाँ पर देखो, मैं अमत्रिक शब्द का नीचे एक शब्द लिखती हूँ, नल यहाँ पर कौन सी तो मात्रा है नहीं आगे बाल यहने हेर को बाल भोलते हैं यहाँ पर आ की मात्रा है यहाँ पर आ की मात्रा इक मत्रा का एक शब्द बोलो इक मत्रा का कोई तो एक शब्द बोलो हाँ सही है इक मत्रा से सा इक मत्रा र सिर्द यह क्या है इक मत्रा का शब्द इक मत्रा से कोई तो एक शब्द बोलो इ का मत्रा से कोई तो एक शब्द बोलो हाँ ना दी अब हम उकी मत्रा का एक शब्द कमसा आता है बोलो उकी मत्रा का एक शब्द हाँ क्या है सुन लिजन सुन साल को उकी मात्रा सुन देखो मैं सभी मात्रा वाले शब्द एक बार बल कर देते हूं ध्यान से सुनो नल बार सिर नदी सुन तुम यहाँ पर नीचे इसके नीचे तुम कोई तो आमात्रिक शब्द दिको आगी मात्रा वी की मात्रा वी की मात्रा वी की मात्रा के शब्द लिखना है लिखकर यहाँ पर देखो एक दो शब्द लिखना है एक शब्द दो शब्द यहाँ सभी मात्रा की शब्द लिखकर मेरे नमबर पर सेंड करना है अब हम कुस्तक में रहने वाले शब्द लिखना पढ़ना 24 निकालो अब हम उकी मात्रा के शब्द पढ़िंगे उकी मात्रा उपाहार गिफ्ट गुलाब रोज जुराब साक्स बुल बुल नाइटिंगल जामून ब्लाग बरी पढ़कर सीखो रीडन लग सुन लिजन धुन ट्यून खुश हैपी चुप क्वाइट साबुन सोप दुनिया वर्ड कुर्सी चेर दनुष बो पूजारी प्रिस्ट चुपचाप सैलेंटली मुर्जाना विथर मुर्गी हैं लिखो रैट यहाँ पर ऊपर रहने वाले अक्षर को ऊपर ट्रे शब्दों को भी तुम उपर ट्रेस करना हैं उपर लिखना हैं यहाँ पर देखो मुर्गी की धुना फ्ल्यूट यहाँ पर देखो इस लड़के का नाम मादव है मादव मुर्गी बजाता है मुर्गी की धुन मीठी लगती है वो धुन सुनकर दूसरों को ठकान मिट जात क्या बजाता है माधो मुरली बजाता है अब मैं इस छोटी कविता को बोल कर देती हूं मुरली की धुन तीवनाफ फ्ल्यूट माधो की मुरली की धुन मेठी लगती सुन सुन माधो जब भी मुरली बजाता सुनकर बहुत मज़ आता मुरली की मीठी धुन सुनकर मिट जाती सारी ठकान मुरली की मीठी सीतान सुन कर मिल जाता आराम, सुनकर मिल जाता आराम, अब हम पुस्तक गतिवदी करेंगे। मुरली, बासुरी, फ्लूट, धुन, लाई, ट्यून, तान, सुर, म्यूजिकल ट्यून, आराम, सुक, रेस्ट, तकान, थकावट, अब्यास, एक्सेस, एक, शुत्रले, डिटेक्शन, माधो, मुरली, धुन, खुश, तकान, तान, दो, उचिस्तान पर उकी मात्रा लगाकर श at the correct place and complete the words, यहाँ पर देखो उकी मात्रा लगा चुके हैं, इन शब्दों को उकी मात्रा लगाना है, बुडिया, गुलाब, मुरली, कुर्ता, गुडिया, पुल, ऐसा उका मत्रा लगाना है, तीन, अंग्रेजी शब्द दिको, write those words in English, साबुन, सोप, गुलाब, रोज, फ्ल्यूट, हुश, हैपी, तुम घर पर लिखना है, इन अंग्रेजी शब्द, चार, उकी मात्रा लगाओ, और शब्द लिखो, put the symbol of U at the correct place and write, देखो यहाँ पर फर्स्ट लेटर को उकी मात्रा लगा चुके हैं, इन सबी शब्दों को तुम उकी मात्रा लगाना है, खुश, सुन, गुलाब, सुबह, चुहिया, कुर्सी, पांच, जोड़कर लिखो, जाइन लेटर अंड, रैट वर्ड्स, क्छ, मा, अधिक, उ, अधिक, र, अधिक, ग, अधिक, इक, मत्र, मुर्गी, क्छ, द, अधिक, उ, कमत्र, अधिक, न, अधिक, या, अधिक, आ, कमत्र, क्या बन गया, दुनिया, दुनिया, आईसा लिख गा, स, अधिक, आ, अधिक, बा, अधिक, उ, कमत्र, अधिक, न, स, साबुन घ जा अधिक उ अधिक रा अधिक आ कमत्रा अधिक ब जुराब छे एक शब्द में उत्तर लिको राइड दा आंसर से इन वन वर्ड का, माधो क्या बजा रहा था? मुरली, माधो मुरली बजा रहा था? few, मुरली की धुन कैसी लगती है? मीठी, मेठी, Ga मुरली की धुन सुनकर क्या मिठ जाती है? ठकान, ठकान साथ जर जर से बोल कर पढ़ो Say aloud and read चुप, कुछ, दुम, गुड, तुला, कचुआ, दुकान, धनुष, खुलना, सुराई अब हम अगली कक्षा में मिलेंगे बच्चो, धन्यवाद